नमस्कार साथियों, वैकेंसी अपडेट लेकर आज फिर हाजिर हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था के द्वारा, यानी कि एम्स के द्वारा वैकेंसी निकाली गई है, जो कि आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए है। प्यारे विद्यार्थियों, लेटर को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसमें आपको अगर आपकी अगर संभावनाएं बनती हैं इसमें फॉर्म भरने की, तो आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर दिया गया है, 25/10/2023 को ये लेटर जारी किया गया है। देखिए यहाँ पर requirement to versions non faculty post on direct requirement basic at AIIMS Bhopal, यानी कि भोपाल में जो एम्स है वहाँ की यह वैकेंसी है और आपको जो काम दिया जाएगा वो भोपाल के अंदर ही दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए किस किस ट्रेड में यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है, तो सारे ट्रेडों के यहाँ पर देखिए, मैं इसको जूम करके आपको बता देता हूँ। अगर इलेक्ट्रिशियन वाले स्टूडेंट हैं तो वह यहाँ पर वायरमैन में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, उनको यहाँ पर ग्रुप सी में रखा जाएगा और लेवल जो है वह दो रहेगा। यहाँ पर अनरिजर्व की नौ वैकेंसी हैं, ओबीसी के लिए पाँच हैं, एससी के लिए तीन हैं, एसटी के लिए एक है और ईडब्ल्यूएस के लिए दो है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी बीस है। इसी प्रकार यहाँ पर देखिए आगे प्लम्बर के लिए भी यहाँ पर वैकेंसी है। ठीक है, और चर्चा करें तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए और वैकेंसी रखी गई है, जो कि यहाँ पर देखिएगा तेरह नम-, तेरह नंबर पर जो लिखा है इलेक्ट्रीशियन, तो यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रीशियन की तेरह नंबर वाली जो वैकेंसी है इसमें लेवल आपका चार रहेगा, ग्रुप सी में रखा जाएगा। और यहाँ पर जो वैकेंसी पर चर्चा करें तो टोटल वैकेंसी छः है। ठीक है, आगे और चर्चा करें तो यहाँ पर देखिए और वैकेंसी निकाली गई है जो कि लाइनमैन इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, तो यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर भी आपको फॉर्म भरने के लिए मौका दिया गया है। यहाँ पर जो लेवल रहेगा वह टू रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर ग्रुप सी में रखा जाएगा और टोटल वैकेंसी यहाँ पर कितनी है, दो है। तो दो है, ऊपर छः है और उसके ऊपर छः, उसके ऊपर बीस है। तो इस तरीके से इलेक्ट्रिकल वालों के लिए अच्छी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है और सबसे ज़्यादा वैकेंसी भी यहाँ पर इलेक्ट्रिकल वालों के लिए यानी कि इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए ही है। बाकी और ट्रेडों को यहाँ पर मौका दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। जो जो ट्रेड है जैसे कि प्लम्बर है, है ना, और उसके अदर यहाँ पर देखिए मैकेनिक हैं, तो इनको यहाँ पर देखिए लैब टेक्नीशियन है, तो इनको मौका दिया गया है। बाकी यहाँ पर और ट्रेडों का जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया है और अपन करेंगे भी नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए आगे और क्या क्या इस पर बातें यहाँ पर बताई गई हैं, देखिए यहाँ पर जो फॉर्म भरने की जो डेट है वह सत्ताईस दस दो हज़ार तेईस से स्टार्ट होंगे, यानी कि फॉर्म सत्ताईस दस दो हज़ार तेईस से भरना स्टार्ट हो जाएंगे। बीस ग्यारह दो हज़ार तेईस यहाँ पर लास्ट डेट रखी गई है, ठीक है ना। और फॉर्म जो है ना वह ऑनलाइन भरे जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर वैसे मैं इस लेटर को अपना जो telegram चैनल है उस पर शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप इसको आप अच्छी तरीके से पूरा पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पर एग्ज़ाम पैटर्न की चर्चा करें तो यहाँ पर आपको टोटल जो क्वेश्चंस दिए जाएंगे सारे क्वेश्चंस एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव रहेंगे। टोटल सौ क्वेश्चंस रहेंगे और सौ नंबर्स के रहेंगे। डेढ़ घंटे का आपको समय दिया जाएगा, ठीक है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पर आपको पास होने के लिए पैंतीस परसेंट अंक लाने हैं। वैसे मेरिट के हिसाब से आपका चुनाव होगा, है ना, आपको लिया जाएगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर माइनस मार्किंग की भी चर्चा की गई है, जीरो पॉइंट टू पाँच मतलब दो पाँच यहाँ पर माइनस मार्किंग यानी कि एक बटा चार की यहाँ पर माइनस मार्किंग है। अगर आप चार क्वेश्चनों को गलत करते हैं तो आपका एक नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए candidate shall be issued admit card, admit card के बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है, बाकी आंसर की इसके बारे में भी चर्चा की गई है, है ना। और यहाँ पर देखिए आगे बढ़ते हैं तो एज के बारे में चर्चा करते हैं। एज क्राइटेरिया में यहाँ पर देखिए, वैसे आगे बताया जाएगा आपको एज अच्छे से, लेकिन मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर एस सी एस टी वालों को पाँच साल की छूट है और ओबीसी वालों को तीन साल की छूट है और पी डब्ल्यू बी डी के लिए यहाँ पर दस साल की छूट है, ठीक है ना। तो अगर आपके अगर उम, उम्र जो है आपकी एज अगर कम पड़ती है तो आपको यहाँ पर छूट मिल जाएगी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे देखिए यहाँ पर फीस की यानी कि पेमेंट की फीस के बारे में बात कर लें। फॉर्म भरने की जो फीस है वह ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों को यहाँ पर बारह सौ रुपये देने पड़ेंगे, यानी कि फीस फॉर्म फीस जो है वह बारह सौ रुपये है और S C S T P W B D के लिए यहाँ पर छः सौ रुपये है, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। आगे यहाँ पर और चर्चा करें तो देखिए देखिए अब चर्चा करते हैं अपन वैकेंसीज के बारे में, क्या क्या क्वालिफिकेशंस रखी गई हैं। तो अपन सबसे पहले वायरमैन की चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि इसमें भी इलेक्ट्रीशियन वाले फॉर्म भर पाएंगे। तो इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए देखिए यहाँ पर क्वालिफिकेशंस, क्वालिफिकेशन में आपको टेंथ पास होना अनिवार्य है, ठीक है। और आईटीआई में आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट होना जरूरी है और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से, किस ट्रेड से वायरमैन वाले कौन फॉर्म भरेंगे तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले, ठीक है। और टेंथ पास भी आपका होना चाहिए। साथ ही साथ electrical workman certificate of competency, यानी कि देखिए यहाँ पर आपको वायरमैन का वर्कमैन का सर्टिफिकेट होना आपके पास होना ज़रूरी है, ध्यान रखना सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, कौन सा, इलेक्ट्रिकल वायर वर्कमैन का, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सर्टिफिकेट भी माना है, मांगा है, और साथ ही साथ यहाँ पर आपसे पाँच साल का एक्सपीरियंस भी मांगा है। अगर आपको आईटीआई, अगर आपने पाँच साल हो गए आपको आईटीआई पास किए हुए तो आप यहाँ पर फॉर्म भर पाएंगे, वरना अगर आपको पाँच साल नहीं हुए आईटीआई पास किए हुए तो आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ये आप ध्यान रखना। एज के बारे में चर्चा करें तो तीस साल के उम्र तक के यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। बाकी एस सी एस टी वाले हैं तो पैंतीस साल तक भर सकते हैं, और ओबीसी वाले हैं तो तैंतीस साल तक की उम्र वाले यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। आगे और चर्चा करें प्लम्बर वालों के लिए यहाँ पर दिया गया है, वो अपना यहाँ पर देख लेना। बाकी यहाँ पर आगे बढ़ते हैं तो देखिए इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए जो तेरह नंबर की जो ये वैकेंसीज थी, इसमें भी क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ पास होना अनिवार्य है, ठीक है। आईटीआई का जो डिप्लोमा है या डिग्री है वह भी आपकी होनी चाहिए। साथ साथ सुपरवाइजर, इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजर सर्टिफिकेट भी होना अनिवार्य है। पाँच साल का यहाँ पर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी होना अनिवार्य है, ठीक है। यहाँ पर भी आपसे पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और यहाँ पर पैंतीस साल की एज दी गई है, ये ध्यान रखना। एक और जो पोस्ट थी वो लास्ट वाली, जो कि दो वैकेंसी के लिए इलेक्ट्रिकल वालों के लिए ये रही यहाँ पर इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए, ठीक है। इसमें भी टेंथ पास चाहिए और साथ ही साथ यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है ना वो दो साल का चाहिए है कि, यानी कि आपने अगर आईटीआई दो साल पहले पास की है तो आप फॉर्म भर पाएंगे एक्सपीरियंस बनाकर, एक्सपीरियंस आपको बनवाना ही पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये, यहाँ पर सर्टिफिकेट नहीं मांगा, यहाँ पर आईटीआई पास मांगा है, ठीक है। और यहाँ पर जो आपकी उम्र सीमा है वह अठारह से तीस साल की रहेगी, ठीक है। बाकी अदर ट्रेड से अगर आप हो तो यहाँ पर देख लेना, ठीक है। बाकी यहाँ पर सिलेबस के बारे में कोई चर्चा नहीं की गई है, सिलेबस के बारे में कोई चर्चा यहाँ पर नहीं की गई है, है ना, ठीक है। यही थी इस, इस नोटिफिकेशन के बारे में जानकारियाँ। अगर आपको और अधिक जानकारी से अवगत होना है या अगर आपकी कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर देना, वहाँ पर आपका जो कन्फ्यूजन है उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेटर आपको telegram चैनल पर मिल जाएगा, telegram चैनल का जो लिंक है वह डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।